तो म Але मैंने पकोडी और चाय का लिए चाय पिलिए और मात्र भी लाया है पचास कॉभ़े पकोडी नहीं है तो भैाक है यह मैं हमारे विया हैud चलो अब तलते हैं फिर आगे का जो भी सिंध रहेगा वह आएगा बिंसर आपको दिखाते हैं और मिलते हैं बने रहे ब्लॉग में तो गाइज मैं पहुंच गा हूँ यहाँ पर बिंसर में जो अलमोडा टिस्टिक के अंदर आता है और यहाँ पर से आप बिंसर जाने के लिए ना 11 km आपको जाना पड़ेगा तो कुछ इस तरह से लोकेशन है मैं दिखा देता हूं आपको बिंचर कितना किलोमेटर है और कैसा है कहां से जाना है तो यहां परना यह बोन लगा हुआ है आपको मैं दिखा यहां को तो बागेसर को जाएंगे यह है बिंचर को 11 किलोमेटर को और कुछ इस तरह से सुरुवाद गेट का नजारा आपको मैं दिखा देता हूं और यहां कहना है कितना मस्त सीन है तो यह कोटेज है रिसेप्शन स्वागतमकक से है और यहां पर लिखा हुआ है कि बिंचर बनने बिहार में जो भी हाँ पढ़ लीजिए तो इस तरह से है तो यहां से इसके इंट्री है तो यहां पर ना एक गेट बन है अनुमें ती लेनी बढ़ीगी आपको तो यह कुछ इस तरह स भी आपको मिल जाएगा और यहां पर यह पुरा इली जागे तो र्किता पड़ा सुल लेकर डे सकते हैं और यहां पर पुरा टेक लगा हो आप देखसके है यह कितना खूफ सरोड लगशे है और यहां पर रहा मैं पेंटिंग बनाई हुई भी ए और यह बांदा मतरतोम उ कितना खुबसुरत बनाया है और यहां वरी लोगों ने थोड़ा सा बगिजा टाइप कर बनाया है और एक गुलाब खिले हैं यहां पर और यह रिसेप्शन है साकता मकक्स यहां पर आप रह सकते हैं रेंट पर और इसके पीछे न यह हीरन का और देखें उद बिलाओ इसको कितना खुमसरो लग रहे हैं पर यहां आप इस फिर सकते हैं जो रहना है मैं शरब आपको दिखा रहा हूँ कभी अगर मेरे को यहां विजिट रहने का मुका मिलेगा तो मैं यहां रहके भी बताऊंगा कि किस तरह से है कैसा है और एक मिलट मैं दिखाता हूँ देखें पटाल देख सकते हैं इतना खुबशरत है पटाल और यहां पर यह मैब बना यह नेच्रल मैप पर आप कहा से कहा को जाएंगे आप तो यह सारा मैप बना हुआ है तो आप इसके इन सौल ले सकते हैं और जूम करके देख सकते हैं और यह देखें जो कारपोन किया गया है बच्छी साथ बगाची ने और यह कुछ तरह अगी तो साथ कहीं उपर गई नेच्छी काडने पड़ेगी तब जाके आपको उपर के अनुमति मिलेगी तो गायज कैसा लगए आपको बिंचर का जो इंटरेनेस जहना जहां से आप जाते हैं वह कैसा लगा वो बताईए और नीचुको आपको चीड के पेड़ देख रहे हुंगे ।बरा हरा भरा कुछ इस तरह से है अभी मैं थोड़ा नीचे आ गया हूं और यहां पर कोई है नहीं मैं पूस्ता था यहां का कैसा है क्या है अभी बया बैठते वो भी चले गए है तो हाँ यह रेजिस्ट्रेशन है आप देख सकते हैं मैं आपको दिखा देता हूं मेरे को मिल क्या है और भ जो बिदेशी बिद्यार्थ यह उनके लिए 300 एक और बढ़ा बाहन जाएगा तो आटसो रुपया मध्यया बाहन जाएगा तो पांसो रुपया और चोटा बाहन जाएका 2.50 रुपया है यहां पर आपको इंट्री करानी पड़ेगी और उसके बाद ना आपको इंट्री मि से आपको गाड़ी चलानी है अगर उससे ज्यादा आप इस स्विट रखेंगे तो यहां पर आपका चलान कट जाएगा तो आप ना नियमू का पालन कीजिए यहां के तो आपको मैंना एक बार यह खुबसुरत से ना तो यह लिखा हुआ है ना वह दिखा देता हूं मैं यह आप दे सकते हैं बिंसर बन्यजीव बिहार अलमुरा तो कितना खूब शुरू था ना यह देखिया आप दिख रहा होगा आपको यह दिख रहा है तो कुछ इस तरह से हैं अब यहां से इंट्री कर सकते हैं हर्न आप नहीं बजा सकते हैं आपर और हटर का प्रयोग भी नि बजाना है यहां को आप जब जाएंगे ना तो हरनी बजाना है यहां आपको ना सारे चीज बाग भालू और टाइगर अगर सब मिलेंगे अंदर जाके आप दे सकते हैं आप विजिट कीजिए यह बहुत ही अच्छा खुबसूरत पहले से प्रेटिकों के लिए लुभाने घ्ली का देर होंगाना के यह बहुत है मिटा का मिलता ही ना खुरी आप देर है। पर नहीं आपको एक मिनट बोड दिखा देता हूं कि आपको मलब कहा कहां यह है तो कसार देदी यहां से है 9 km है एंटीटी 12 km होगा और अलमोडा का जो बस टेशन है वह 23 km है राजकी संग्राले 23 है और प्रट्रियो सुसना केंदर अलमोडा 23 km है तो अगर आपको कोई भी सु करते हैं वह भाईया मेरे को मिले हैं तो वह बताएंगे यहां अंदर क्या-क्या है बिंसर मलब क्या-क्या देखने का पॉइंट है तो गाइज उन से सुन लेजे आप तो आपका नाम क्या है मेरा नाम भूबंचन पंत इनका नाम भूबंचन पंत जी है तो यह बताएंगे कि अंदर बिनशर महीं किस तरह से कैसा और क्या-क्या देखने को मिलेगा और राक माइध कि अर्लोड़ से और कितना रिस्क है और किपना शेप भी है आदमी हम पर तो बताएंगे तो बताये आं मुझग के अंदर क्या-क्या देखने को है उपर हिमाले ब्यूद दिखाई देता है जो पॉपन से और नेचर जंगल है और घुरण कांकर लैपट ऐसी दिखाई देते हैं और शेख तो आप अपने हाथ पर है तो यहां से इमालाई भी देख सकते हैं? serve और देखने का है आप और हुँँ और यहां कहते है ना मलब दुनिया का एक ऐसा केंडर बिंदु है यहां पर आकशा饪。 zkता मिलती हैं मॉद्हनकिता है बहुत सांथ यह उपर जीरो पॉइंट पर हाँ जीरो पॉइंट जहां पर है तो कहते हैं ना मुझा बिदेशों भी लोग आये और सर्च किया वहाँ पर आदमी सब कुछ भूल जाता है सारी चीजे बूल जाता है उचको मुझा इतना सकून मिलता है वहाँ सांथी है है ना तो यहां पर अंदर है कि रिस्क अपना है रिस्क अपना है वैसा कुछ है नहीं हिमालाई आप दे सकते हैं और यहां पर जीरो पॉइंट है वर्ल्ड का यहां पर जीरो पॉइंट है आप यहां आके ना सुकून भी सांसे ले सकते हैं और सब कुछ भूमे ने बताए तो मिलते हैं अभी आगे एंटीडी और अलमोडे में बने रहे हैं ब्लोग में तो गाइज ने मैं यहाँ पर थोड़ा सा आगे आया बिंसर से आगे आया तो जंगल में ना मेरे को यह काफल का पेड मिला है जो उत्राखंड में इस समय जो पकने वाला फल है वो काफल बहुत फेमस है और यहाँ पर आपको मिल जाएगा वो खटा मिठा दोनू होता है तो मैं दिखाता हूँ काफल का पेड दिखाता हूँ आपको और कैसे होते हैं काफलों दिखाता हूँ तो यह है काफल का पेड़, आप देख सकते हैं, यह छोटे पेड़ भी होते हैं, बड़े पेड़ भी होते हैं, यह सबसब छोटा पेड़ यह है, यह बड़ा होके काफल का पेड़ बनेगा, और यह बड़ा पेड़ है, तो यहाँ पर आप आसानी से चड़ सकते हैं, और इस मगर बहुत ही अच्छा हो रहा है यार यह काफल बहुत अच्छा हो रहा है तो आप देखें गाइस यह है काफल इसको बोल देना काफल यहां यह पग गया है यह बड़ा मीठा हो रहा है तो एक और खालेता हूं मैं तो यहाँ पर सिजन चड़ा हुए यह कि यहां पर आईए आप जो भी माला विंशर के थोड़ा सा नीचे है आप फिरी में काफल ले जाए अलमोडे में और रास्ता में बच्चन लोग काफल बेच रहे हैं अगर यहां पर ना फिरी आपकोष काफल है आप जितना ले जा ले जा ले जाओ एक्टम फिरी है यह देखिये कितने अच्छे काफल लगे देखो आधे कर अरे भी और यह थोड़े रहे यह पक जाएंगा इनका यहीं समय ना पकने गास यह देखिए इसमें ने काटे भी नह चड़ के बताऊंगा आपको ओ माई गॉड यह देखिए मैं चड़ गया हूं काफल के पेड में यह देखिए बहुत सारे मेरे चारू और काफली काफल है आप देख सकते हैं यह देखिए काफल इतने सारे काफल यहां बंदर भी निये नहीं तो यह सब लोग खा लेते तो आपको कि आपको कपमें देखिए आपको काफल कैसे लग तो यहां पर नहीं है आप में उतरता हूं नीचे तो मगी नीचे अश向ता गया हूं अबी में थोड़ा बहुत काफल लेता हूँ तो यह देखे विए काफल एक लिक लों है चलो मैं अभी है